नमस्कार दोस्तों, मैं हूं mamtatiwari और आप सभी का स्वागत करती हूं मेरे चैनल mamtas way में। कैसे हैं आप सब, तो ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी हमेशा की तरह ज़रूर लिखे। तो चलिए दोस्तों, समय निकालकर ये वीडियो आप लोग पक्का सुन लीजिएगा और कोशिश करूंगी कि वीडियो छोटा ही हो, क्योंकि आप लोगों के बहुत सारे महत्वपूर्ण प्रश्न हैं और जानना बेहद ज़रूरी है। समय बिल्कुल नहीं है और मुझे भी देखिए समय नहीं मिल रहा है कि आप लोगों के सभी प्रश्नों के उत्तर और कमेंट्स का रिप्लाई मैं करूं, तो माफ़ कीजिएगा। लेकिन चलिए आप लोगों के कुछ सवाल है जो जल्दी जल्दी से मैं आपको बता दे रही हूँ। देखिए सवाल इस प्रकार से है कि जैसे कि दीदी नवरात्रि का भी व्रत हमें रखनी है और सोमवती अमावस्या का भी अगर हम व्रत रख रहे हैं, साथ में शिवरात्रि का भी रखे हैं, तो दीदी पारण कैसे करें, दोनों तीनों व्रत एक साथ कैसे करें, लहसुन प्याज नवरात्रि में खाते हैं तो क्या हमारे ऊपर दोष लगेगा, और देवी देवताओं का चढ़ाया हुआ सिंदूर है तो क्या सोमवती अमावस्या की पूजा में इस्तेमाल कर सकते हैं। मान लीजिए हमारे घर में तुलसी जी भी नहीं है, पीपल वृक्ष नहीं है, शमी जी का वृक्ष नहीं है, तो हम पूजा कैसे करें, परिक्रमा कैसे लगाएं। मासिक धर्म से भी कुछ आप लोगों के सवाल हैं। अगला क्या है कि बाल धोने की बात रह गई कि दीदी हमें जैसे नवरात्रि का नौ दिनों का मैं व्रत करती हूँ तो कल मजबूरी में बाल धो सकती हूँ। इसी प्रकार के कई ऐसे आप लोगों के महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, सभी के उत्तर जानना बेहद जरूरी है। जरूर बातों को ध्यान से समझ लीजिएगा समय निकाल कर। तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि मेरे वीडियो के नए नोटिफिकेशन आप सभी के पास सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए शुरू करते हैं और सभी महत्वपूर्ण बातें जान लेते हैं। तो सबसे पहला आप लोगों का प्रश्न है, दीदी मासिक धर्म का पाँच दिन हुआ है तो कल फेरी लगा सकते हैं? ये सब चीज़ें देखिए बता चुकी हूँ, फिर भी आप लोग लास्ट में बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती हैं। तो जी पाँच दिन पर वासुदेव जी की पूजा नहीं करते हैं तो आप लोग मत कीजिएगा। अमावस्या के दिन शिव मंदिर आसपास है तो उनकी भी, शिव जी की भी आप लोग पूजा कर लीजिएगा या घर में भी कर लीजिएगा, ठीक है। लेकिन पाँच दिन पर पूजा करने मत जाइएगा, आप किसी से पूजा करवा सकती हैं। छः दिन हो गया है तब आप लोग कर सकते हैं, नियम तो है सातवें दिन से। ये क्लियर हो गया। तो पाँच दिन पर आपको पूजा नहीं करनी है, व्रत रखना है तो रख लीजिएगा, दान करना है तो दान कर सकते हैं। आटा, सिंदूर और पैसे का दान अमावस्या के दिन किया जाता है। साइड से आपको जो भी मर्जी हो आप लोग दान कर सकते हैं, सुहाग की चीज़ें भी। ये क्लियर हो गया। अगला आप लोगों का सवाल है, दीदी आसपास पीपल वृक्ष नहीं है तो हम क्या करें? अगर आसपास पीपल वृक्ष नहीं है तो कोशिश करनी है कि तुलसी जी के वृक्ष पौधे में आप लोग पूजा कर लीजिए, या शमी जी के पौधे में। बता चुकी हूँ सोना धोबिन कैसे बनानी है, जो भी मेरे सब्सक्राइबर हैं उनको पता है। कई लोगों का सवाल है कि दीदी जैसे आ, हमारे घर में तुलसी जी भी नहीं है, तो तुलसी जी नहीं है तो आप लोग क्या कीजिएगा, बीच में एक कलश रख लीजिएगा। कलश में कुछ नहीं करनी है, एक फूल डाल दीजिएगा पुष्प जो है डालकर, हल्दी थोड़ा सा डालकर, एक सिक्का और एक सुपारी डालकर सभी देवी देवताओं का आह्वान करके उसी की पूजा कर लीजिएगा। कहीं भी अपने जगह देख लीजिएगा, जहाँ भी सहूलियत हो वहाँ रख कर और उसी की परिक्रमा आप लोग कर ली कर लीजिएगा, क्योंकि देवी देवताओं का हम कलश में आवाहन कर लेते हैं तो आप भगवान का नाम लेकर कलश रख कर भी परिक्रमा कर सकते हैं। मान लीजिए तुलसी जी नहीं है तो, और आज रविवार है तो रविवार के दिन तुलसी जी को हम नया उखाड़ कर लाकर कहीं से रोप भी नहीं सकते। अगर नया पौधा खरीद कर लाना चाहते हैं तो आज आप लोग खरीद भी सकते हैं, लेकिन हाथों से उखाड़ कर कहीं से मत लाइएगा, क्योंकि रविवार के दिन तुलसी पत्ता हमें नहीं तोड़नी चाहिए। पौधा तो बहुत दूर की बात हो गई, कलश रख कर भी फेरी लगा लेनी है। अगला आप लोगों का सवाल है कि दीदी जैसे हम शिवरात्रि में या किसी देवी देवताओं को चढ़ाया हुआ नया सिंदूर रखे हैं कोरा, क्या हम सोमवती अमावस्या की पूजा में उसी से फेरी लगा सकते हैं, वही सिंदूर इस्तेमाल कर सकते हैं? तो जी देखिए, मैं आपको समझा दूं कि जी नहीं, जो भी सिंदूर आप किसी भी देवी देवताओं को जब चढ़ा देते हैं तो वो सिंदूर जो है झूठा कहलाता है। भगवान को आप चढ़ा दिए तो उस देवी देवताओं को आपने पूजा चढ़ा दिया, उस फिर उस सिंदूर को आप ले जाकर किसी दूसरे अन्य देवी देवताओं को नहीं चढ़ा सकते हैं। तो इसलिए आपको कोरा ही सिंदूर खरीदनी है। आज भी आप लोग खरीद सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। व्रत त्योहार में इतना नहीं लिया जाता है। आप लोग पीला सिंदूर मिले तो कोशिश कीजिए कि पीला ही खरीदिए, ऑरेंज वाला। अगर नहीं है तो लाल वाला भी सिंदूर का डिब्बी आप लोग खरीद सकते हैं, लेकिन किसी देवी देवताओं का चढ़ाया हुआ सिंदूर आपको कल इस्तेमाल नहीं करनी है। अगर नहीं है तो अपने पूजा मंदिर में जो आप लोग कोरा सिंदूर रखते हैं ना भगवान को चढ़ाने के लिए, देवी देवताओं को, उसी में से थोड़ा सा एक पेपर में निकाल लीजिए और उससे भी पूजा आप लोग कर सकती हैं। मान लीजिए खरीद नहीं पा रही हैं किसी कारण से, तो ये क्लियर हो गया सिंदूर की बातें। अगला नियम क्या है कि आप लोगों ने पूछा है कि दीदी कल मजबूरी में क्या बाल धो सकते हैं जैसे सोमवती अमावस्या के दिन, क्योंकि हमें नवरात्रि का व्रत रखनी है दीदी, तो बिल्कुल नहीं। जिसको बाल धोनी है आज धो लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। शाम को भी गर्मी का दिन है, बाल धो सकती हैं, लेकिन आपको कल अमावस्या के दिन बाल नहीं धोनी है। और एक चीज़ और ध्यान रखिए कि मान लीजिए बहुत सारे लोग शाम को बाल नहीं धोते हैं, मतलब नहीं नहाते हैं, तो जो लोग नहीं स्नान करते हैं, मतलब बाल नहीं धोकर स्नान करते हैं, उनको क्या करनी है कि आप जो है नवरात्रि के दिन, प्रतिपदा के दिन 9 अप्रैल को बाल धो सकते हैं। एकदम कान खोलकर ध्यान से बातों को समझिएगा, नहीं समझिएगा फिर आपके द्वारा उल्टा सीधा कार्य हो जाएगा। तो कल सोमवती अमावस्या है, बहुत ही महान अमावस्या, आप लोग बिल्कुल बाल मत धोइएगा, कितनी भी मजबूरी पड़ जाए, ठीक है। मासिक धर्म का हो या नॉर्मल भी बाल हो, आपको नहीं धोनी है। आप जो है प्रतिपदा के दिन नवरात्रि में बाल धोते हैं, आप जो है बाल धोकर भी पूजा पाठ कर सकते हैं, इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा।
अगला आप लोगों का महत्वपूर्ण सवाल है कि दीदी हम सोमवती अमावस्या का पारण कैसे करें, क्योंकि हमें अगले दिन नवरात्रि का भी व्रत रखनी है। जो दो दिन का रखेंगे उनका भी रहेगा और जो नौ दिनों का रखेंगे उनका भी रहेगा। तो बातों को पहले ध्यान से समझिएगा। और इससे पहले दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो चैनल को पक्का सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें बहुत अधिक हिम्मत और प्रेरणा मिलती है, तो ज़रूर कर दीजिएगा। देखिए इतने बिजी लाइफ से भी समय निकाल कर और आप लोगों के लिए देखिए वीडियो मैं बनाई हूँ, बहुत सारा मतलब कार्य मेरे ऊपर भी है, ठीक है। तो आप लोग क्या कीजिएगा, ऐसे देखिए पूजा विधि के लिए, सामग्री के लिए, कथा, हर प्रकार के वीडियोज नवरात्रि से संबंधित मैं चैनल पे डाल चुकी हूँ, आप लोग चेकआउट कीजिएगा। तो चलिए अब पारण के बारे में जान लेते हैं। तो देखिए जो लोग भी शिवरात्रि का आज व्रत रखें, मासिक शिवरात्रि का, वो रात में पारण कर लेंगे। मीठा मतलब एक ही अनाज खाया जाता है, आप सेवई पराठा, केवल सेवई भी खा सकते हैं, कुछ ना कुछ मीठा अनाज आप लोग खा लीजिएगा। कई ऐसी बहनें बोलिए दीदी बारह बजे के बाद कैसे खाएंगे, अमावस्या के लिए व्रत रखना पड़ता है, तो आप बारह बजे से पहले भी खा लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है, आप जो है मीठा भोजन कर सकते हैं। अगला क्या है कि जो लोग भी अमावस्या का व्रत रखते हैं, कई लोग केवल भौरी देकर भी भोजन कर लेते हैं, मतलब लहसुन प्याज मत खाइएगा, आप लोग भोजन कर सकते हैं जिनको व्रत नहीं रखना है। लेकिन कई लोगों के यहाँ परंपरा है कि व्रत रखनी है, तो व्रत रखनी है तो आप क्या कीजिएगा, और अगले दिन नवरात्रि का भी व्रत रखनी है प्रतिपदा तिथि में, तो दो दो दिन व्रत आप लोग कैसे रखिएगा, तो आपको बता दूं, देखिए अमावस्या तिथि में नमक नहीं खाते हैं, पूरे दिन फल फलहार पे हम रहते हैं, शाम को जो है मीठा भोजन करते हैं, तो मीठा में भी एक ही अनाज खाते हैं, जैसे खीर पूड़ी आप नहीं खा सकते हैं, ऐसा नहीं कि खीर और पूड़ी व्रत में खा लिए, नहीं, आप हलवा पूड़ी खा, हलवा पूड़ी तो बनाना ही नहीं है, अभी नवरात्रि आ गया है तो ध्यान रखिएगा। हलवा केवल आप लोग खा सकते हैं, हलवा पराठा, हलवा रोटी खा सकते हैं, और आप जो है पराठा और गुड़ खा सकते हैं, इस प्रकार की मीठी चीज़ें खा सकते हैं, पूड़ी नहीं खानी है। देखिए मुझे भी ध्यान नहीं आया, लेकिन दो अनाज मत खाइएगा, जैसे चावल और गेहूं आपको नहीं खानी है, बातों को ध्यान से समझिएगा। तो आपका जो हो जाएगा, शाम को आपने भोजन कर लिया, और नवरात्रि अगर प्रतिपदा में आप लोग मान लीजिए कि अगर नमक के बिना रहना चाहते हैं तो उस दिन भी मीठा आप कुछ फल फलहार कर सकते हैं, मीठा लोग भोजन भी करते हैं एक समय, तो आप सेंधा नमक का प्रयोग कीजिएगा। अगर मान लीजिए कि आलू का भुजिया वगैरह आप बनाकर, सेंधा नमक बनाकर साबूदाने की खिचड़ी वगैरह खा सकते हैं, तब मान लीजिए बहुत सारे लोग नमक के बिना नहीं रह पाते हैं, तो नवरात्रि में आप लोग नमक खा लीजिएगा, तो दोनों व्रत आप एक साथ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं रहेगा। इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा कि सोमवती अमावस्या का आपको नमक से पारण नहीं करनी है, मीठा ही भोजन करनी है। और अगले दिन नवरात्रि का अगर आप लोग व्रत रखती हैं तो नमक का सेवन कर सकते हैं, सेंधा नमक का, तो आपका भरपाई हो जाएगा, नमक भी खा लिए और दोनों व्रत भी आप लोग रख सकती हैं।
ये हो गया। अगला आप लोगों का सवाल है कि देखिए आप लोग पूछे दीदी नवरात्रि में क्या लहसुन प्याज खा सकते हैं? तो देखिए नहीं खाया जाता है, नियम तो है कि नहीं खानी चाहिए, लेकिन देखिए एक चीज़ और आपको समझा देती हूँ कि घर परिवार में अगर लहसुन प्याज को लेकर कलह हो तो ऐसा पूजा पाठ का आपको कोई लाभ नहीं मिलेगा। तो हमें कलह कलेश नहीं करनी है। मान लीजिए घर परिवार वाले नहीं मान रहे, लहसुन प्याज खाते हैं तो आप खुशी मन से खिलाइएगा। खुद का भोजन का आप लोग देख लीजिएगा कि आप खाइएगा या नहीं खाइएगा तो अलग हो सके तो बना लीजिए, नहीं तो आप भी खाइएगा अगर व्रत नहीं रखती हैं तो। और जो व्रत रखते हैं तो उनका तो कोई लेना ही देना नहीं है, वो बाकी लोगों के लिए लहसुन प्याज डाल सकते हैं और अपना आप जो है मत डालिएगा, अपना फलाहारी चीज़ बनाकर खाइएगा। लेकिन अगर माना जाए तो माननी चाहिए, ठीक है। कई लोग नहीं खाते हैं तो आप अपने घर का नियम देख लीजिएगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है कि लहसुन प्याज के लिए लेकर घर में लड़ाई झगड़ा हो, इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा कि आप लोग खा सकते हैं और नहीं भी खा सकते, दोनों आप ही के हाथ में है। ये हो गया। और अगला आप लोगों का महत्वपूर्ण सवाल है कि दीदी दूसरे के घर में तुलसी जी हैं तो क्या वहाँ परिक्रमा लगा सकते हैं, पूजा पाठ कर सकते हैं सोमवती अमावस्या की? तो जी कोई दिक्कत नहीं है, किसी और के अन्य के भी घर में अगर तुलसी माता का पौधा है तो आप लोग वहाँ भी पूजा पाठ कर सकती हैं, किसी भी प्रकार की आपको चिंता नहीं करनी है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको सोमवती अमावस्या से भी संबंधित बातें बता दी और आपको नवरात्रि से संबंधित भी बातें बता दी। आशा करती हूँ सभी बातें अभी आप लोग के समझ में आ गई होगी। तो ये वीडियो मेरा यहीं तक का था, फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए और जहाँ कहीं भी रहिए खूब खुश रहिए। धन्यवाद।